हेलो बच्चा पार्टी, कैसे हैं आप सब? एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel online chemistry with ATAL PATIDAR में मैं आपका बहुत बहुत वेलकम करता हूं। आज के वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं सेवन प्रिमिटिव यूनिट सेल्स। ठीक है, Seven Crystal System को आज हम अच्छे से लर्न करेंगे, ट्रिक के थ्रू लर्न करेंगे और बहुत ही बढ़िया ट्रिक है, फनी ट्रिक है, है ना, आपको बड़ा मज़ा आने वाला है। ठीक है, और आपको दो मिनट के अंदर अंदर Seven Crystal Systems बिल्कुल इजीली याद हो जाएंगे। हम उनकी एक्सियल लेंथ भी देखेंगे, एक्सियल एंगल्स भी देखेंगे, सब कुछ आपको बिल्कुल ही इजीली याद होने वाला है आज। और आज का वीडियो देखने के बाद में आपको Seven Crystal System याद करने के लिए किसी का भी दूसरे का वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ठीक है, सिर्फ एक रिक्वेस्ट है कि आपकी कंसंट्रेशन, आपका फोकस यहाँ वाइट बोर्ड पर होना चाहिए। ठीक है, चलिए, तो Seven Crystal System आपने याद करने के लिए ट्राई तो बहुत ज़्यादा किया होगा, है ना, मैंने भी बहुत ज़्यादा ट्राई किया था, बट फिर मैंने एक ट्रिक बनाई और उसके थ्रू याद किया तो ईजिली याद हो गया। ठीक है, चलिए, तो Seven Crystal System आपके सामने लिखे हैं। फर्स्ट है क्यूबिक, सेकंड है टेट्रागोनल, थर्ड है ऑर्थोरोम्बिक, फोर्थ है monoclinic, hexagonal, rhombohedral and triclinic. ठीक है, तो इनको हम याद कैसे करें? इनको इसी सीक्वेंस, इसी सीक्वेंस में आपको याद करना है, बिल्कुल, है ना, ये जो ऑर्डर है इसी ऑर्डर में आपको याद करना है। तो अब याद कैसे करें, तो उसके लिए मैंने ट्रिक बनाई है, वो मैं आपको बता रहा हूँ, ध्यान दीजिएगा। क्या है, फर्स्ट है C T O M H E R H O T R I. अब आप कहेंगे तो भाई कि ये तो भैया सी है तो सी लिख दिया आपने, टी है आगे तो टी लिख दिया, ओ है तो ओ लिख दिया, एम लिख दिया, एच ई लिख दिया, आर एच ओ लिख दिया, टी आर आई लिख दिया। ठीक है, सही बात है, मैंने वही लिखा है, बट इसको भी याद करने की एक ट्रिक है। क्या है, देखिए मैं यहाँ पर हिंदी में लिख रहा हूँ, है ना, थोड़ा सा एडजस्ट करना पड़ेगा आपको। सी टी ओ म है, सी टी ओम है रोहित त्रिपाठी, सी टी ओम है रोहित त्रिपाठी। ठीक है, देखिए मीनिंगलेस है, हमें सिर्फ याद करना है, बस ये मकसद है इसका, है ना। तो ट्रिक क्या है, सी टी ओम है रोहित त्रिपाठी, सी टी ओम है रोहित त्रिपाठी। बिल्कुल इजी ट्रिक है, फनी ट्रिक है, मीनिंगलेस है, आपको सिर्फ याद करने के लिए मैंने बताई है। ठीक है, चलिए, तो सी से क्यूबिक, टी से टेट्रागोनल, ओ से ऑर्थोरोम्बिक, एम से मोनोक्लिनिक, एच ई से हेक्सागोनल, आर एच ओ से रोम्बोहेड्रल, टी आर आई से ट्राई क्लिनिक। अब एक्सियल लेंथ किस में होती है आपको पता होना चाहिए इतना तो। एक्सियल लेंथ होती है ए बी एंड सी में। ठीक है, और एक्सियल एंगल्स होते हैं अल्फा, बीटा एंड गामा में।
ठीक है, क्लियर है। एक्सियल लेंथ होती है ए बी सी में, एक्सियल एंगल्स होते हैं अल्फा बीटा गामा में। अब यहाँ से एक और ट्रिक स्टार्ट होती है, ध्यान से सुनिएगा, ठीक है। देखिए कोई एक फैक्ट्री है, फैक्ट्री का फर्स्ट प्रोडक्ट जो होता है बहुत ध्यान दिया जाता है उस पर, है ना। फिर जैसे जैसे टाइम बीतता चला जाता है फैक्ट्री वाले भी बोलते हैं कि चलो जाने दो, है ना, ठीक है। फिर बाद में डुप्लीकेट माल भी बनने लगता है। तो हम ऐसा सपोज कर, करते हैं कि ये जो फर्स्ट जो क्यूबिक क्रिस्टल सिस्टम है ये फैक्ट्री का फर्स्ट प्रोडक्ट है, और जो ट्राई क्लिनिक है ये फैक्ट्री का मतलब लास्ट लास्ट वाला प्रोडक्ट है। तो उस पर फोकस करेंगे क्या फैक्ट्री वाले? नहीं करेंगे, है ना। फर्स्ट प्रोडक्ट है उसको बिल्कुल पैकिंग उस हिसाब से होगी, है ना, उसको सुंदर बनाया जाएगा, अट्रैक्टिव बनाया जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर जो क्यूबिक है ये बहुत ही सुंदर बनेगा, बहुत ही अट्रैक्टिव बनेगा। तो यहाँ पर जो ए बी सी होंगे वो तीनों ही इक्वल होंगे, A equal A equal to B equal to C, ठीक है। अब ये जो है ट्राई क्लिनिक, ये फैक्ट्री का सबसे लास्ट वाला प्रोडक्ट है, इस पर कोई ध्यान नहीं दिया। इसको एक और एग्जांपल से आप समझ सकते हैं कि ये अपने माता पिता का पहला लड़का है या लड़की है जो भी, तो ये बहुत लाडला है, है ना, इसका बहुत ध्यान रखा गया है। और ये जो लास्ट वाला है ये इस पर कोई ध्यान नहीं दिया गया है, है ना। सात बच्चे हो गए हैं तो सातवें पे कोई ध्यान ही नहीं दिया है, है ना, ऐसा भी समझ सकते हैं आप, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो है ये बिगड़ चुका है, मतलब नोटी है, शरारती टाइप का, किसी की बात नहीं मानता है, है ना। और ये बिल्कुल आदर्श है भगवान राम के जैसा, है ना, सबकी बात मानता है, तो ये इक्वल है। यहाँ पर नॉट इक्वल रहेंगे सबके सब, A is not equals to B is not equals to C, ठीक है, तीनों ही इक्वल नहीं रहेंगे यहाँ पर। चलिए अब यहाँ पर एक कम कर देना हमें, टेट्रागोनल में एक कम कर देंगे, A equal to B but not equal to C, ठीक है। यहाँ पर एक और कम कर देंगे ऑर्थोरोम्बिक में, A is not equal to B is not equal to C, ठीक है। अब हमें लगाना है यहाँ से रिवर्स गियर, है ना। रिवर्स गियर कैसे, जैसी देखिए ये यहाँ पर आ जाएगा तो क्या हो जाएगा, A is not equals to B, B is not equals to C, ठीक है। ये आ जाएगा यहाँ पे, तो ये हो जाएगा A is equals to B but not equal to C, और ये वाला जो है ये आ जाएगा यहाँ पे, तो ये हो जाएगा A equal to B equal to C। बस खत्म। एक्सियल लेंथ आपको याद हो चुकी है। फर्स्ट प्रोडक्ट है इसलिए सबसे ज़्यादा ध्यान दिया गया है, या बच्चे के हिसाब से देख ले तो फर्स्ट है, है ना, पहला बच्चा है तो उस पर ध्यान दिया है, है ना, तो सब इक्वल होंगे। और ये लास्ट वाला है, नोटी है, शरारती है, किसी की भी बात नहीं मानता है, इसलिए इस पर ध्यान नहीं दिया, ये बिगड़ गया है, है ना, तो यहाँ पर सभी इक्वल नहीं होंगे। फिर एक एक कम करते जाना है, यहाँ पर एक कम किया, फिर यहाँ पर दोनों कम हो गए, फिर रिवर्स गियर लगाना है, ये यहाँ पर आ गया, ये यहाँ पर आ गया, और फर्स्ट वाला सिक्स्थ नंबर पर आ गया है, ठीक है। तो एक्सियल लेंथ भी आपको याद हो गई। अब एक्सियल एंगल्स की बात करें तो यहाँ पर भी कुछ ऐसा ही होने वाला है, alpha is equals to beta is equals to gamma, is equals to 90 degree, है ना। 90 डिग्री को हमें ध्यान में रखना है, ठीक है। दो, अ, एंगल्स होंगे यहाँ पर, 90 डिग्री एंड 120 डिग्री। आगे हम पढ़ेंगे, है ना, टेंशन नहीं लेना है। जब तक आप इस चैनल पर हैं, आप मेरा वीडियो देख रहे हैं, आपको टेंशन नहीं लेना है, बस फोकस होकर के यहाँ पर देखना है और कुछ भी नहीं करना है आपको, ठीक है। चलिए, तो alpha is equals to beta is equals to gamma is equals to 90 degree. अब यहाँ पर भी कुछ ऐसा ही होने वाला, alpha is not equals to beta is not equals to gamma is not equals to 90 degree, ठीक है। चलिए, तो फर्स्ट एंड लास्ट तो हमने कर लिया है। अब यहाँ पर जो फर्स्ट के थ्री केसेस है, है ना, फर्स्ट तो हो गया, सेकेंड एंड थर्ड टेट्रागोनल और ऑर्थोरोम्बिक, यहाँ पर तीनों में सेम आएगा, alpha is equals to beta is equals to gamma is equals to 90 degree. यहाँ पर भी alpha is equals to beta is equals to gamma is equals to 90 degree, ठीक है। अब यहाँ से एक और ट्रिक स्टार्ट होती है, ध्यान से सुनिएगा। देखिए, सपोज कीजिए कि शादी हो गई है, है ना, शादी के 5 साल 10 साल 20 साल हो गए हैं। अब उतने साल में, उतने साल बीत जाने के बाद में अलग होने की बातें कौन करता है? अपने माँ बाप से, पेरेंट्स से अलग होने की बातें कौन करता है? भैया अपनी बीवी आ गई है, है ना, तो वो क्या करती है कि ये ऐसा करते हैं वैसा करते हैं, मेरे सास ऐसी है, ससुर ऐसे हैं, तो क्या करते हैं कि हम अलग हो जाते हैं, है ना। तो अलग कौन होता है सबसे पहले? बेटा अलग होता है, माँ बाप अलग नहीं होते, बेटा अलग होते हैं, है ना। होना नहीं चाहिए बट होते हैं, क्या करें। तो यहाँ पर बीटा को हमें अलग कर देना है, बेटा मतलब बीटा, ठीक है, तो बीटा को हम अलग कर देंगे। तो alpha is equals to gamma is equals to 90 degree, but जो बीटा है वो नॉट इक्वल होगा 90 डिग्री के, ठीक है। क्लियर हुआ, है ना। शादी हो गई, शादी होने के बाद में बेटा अलग हो गया, अल्फा एंड गामा सेम है, तो ये 90 डिग्री और ये beta is not equals to 90 degree. अब अलग हो गया बेटा, तो सबसे ज़्यादा दिल पर किसके लगी, बुरा किस किसे लगा, रोने कौन लग गई, है ना, माँ, है ना। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, alpha is equals to beta is equals to 90 degree, but gamma is equals to 120 degree. अब 120 डिग्री को कैसे आप याद रखेंगे कि बेटा अलग होने के बाद में माँ बहुत ज़्यादा दुखी हुई, है ना, घबराहट होने लगी, चक्कर आने लग गई, यानी कि उसका बीपी हो गया हाई, और बीपी हाई होने के बाद में कहाँ पर पहुँच गया, 120 डिग्री तक, ठीक है, 120 तक उसका बीपी पहुँच गया, किसका, माँ का, ठीक है। तो इसको हम ऐसे याद कर सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर जो गामा है ये भी साथ में आ जाएगा, तो क्या हो जाएगा, alpha is equals to beta is equals to gamma, gamma Y जैसा दिख रहा है, है ना, gamma is not equal to 90 डिग्री। तो ये हो जाएगा रोम्बोहेड्रल के लिए एक्सियल एंगल, ठीक है। तो एक्सियल एंगल भी आप अच्छे से याद कर सकते हैं। फर्स्ट के थ्री केसेस जो है ये सभी सेम है और लास्ट वाला हमें पता है बिगड़ा हुआ बच्चा है, इसलिए सभी नॉट इक्वल रहेंगे, ठीक है। अल्फा, बीटा, गामा और 90 डिग्री तीनों ही नॉट, चारों ही नॉट इक्वल रहेंगे एक दूसरे से, ठीक है। फिर यहाँ से क्या हो गया, ट्रिक स्टार्ट की हमने, बेटा अलग हो गया है ना, फिर शादी हुई तो फिर दिल पे किसके लगी, माँ के, माँ का बीपी हो गया हाई 120 तक, ठीक है। और यहाँ पर जो गामा है वो भी साथ में आ गया है, तीनों ही नॉट इक्वल होंगे 90 डिग्री के। अब यहाँ पर एक क्वेश्चन बन सकता है कि सबसे ज़्यादा सिमेट्रिकल और सबसे ज़्यादा अनसिमेट्रिकल कौन है, most symmetrical and most unsymmetrical कौन है। तो यहाँ पर देखिए ये सबसे आदर्श बच्चा है, है ना, सबकी बातें मानने वाला है। तो जो क्यूबिक है ये मोस्ट सिमेट्रिकल हो जाएगा, मोस्ट सिमेट्रिकल, ठीक है। क्यूबिक जो है ये मोस्ट सिमेट्रिकल हो जाएगा और जो ट्राई क्लिनिक है ये हो जाएगा मोस्ट अनसिमेट्रिकल, ठीक है। ट्राई क्लिनिक जो है ये मोस्ट अनसिमेट्रिकल हो जाएगा और क्यूबिक मोस्ट सिमेट्रिकल हो जाएगा, ठीक है। तो आई होप ट्रिक, ट्रिक आपको बहुत ही बढ़िया लगी होगी। इन सबको याद करने की ट्रिक क्या है, सिटी ओम है रोहित त्रिपाठी, सिटी ओम है रोहित त्रिपाठी, ठीक है। यहाँ पर आपको जो ट्रिक मैंने बताई थी वो अप्लाई करना है। एक बार फिर से रिवाइज कर लीजिए वीडियो को, अच्छे से क्लियर हो जाएगा, मैं आपको गारंटी देता हूँ इसकी, ठीक है। तो प्लीज़ वीडियो अगर आपको अच्छा लगा है, ट्रिक मेरी अच्छी लगी है, मेहनत मेरी अच्छी लगी है आपको, तो प्लीज़ लाइक कीजिए वीडियो को, शेयर कीजिए अपने सभी फ्रेंड्स के साथ में, और चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, साथ में बेल आइकन प्रेस करना है आपको, ठीक है। चलिए गाइज मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में। Till then thank you so much, जय हिंद।